स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। CITS admission 2023 की जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग था, यहाँ पे उसके रिजल्ट्स जो हैं पब्लिश हो चुके हैं। जो सीट अलॉटमेंट है वो यहाँ पे अनाउंस किया जा चुका है। आप लोग लॉगिन करके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों ने भी काउंसलिंग फ़ीस पे की थी और पांच अपने कॉलेजेस चूज़ किए थे एनएसटीआई, तो आप लोग भी अपना रिजल्ट यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो टाइम दिया गया है नियरेस्ट एनएसटीआई को, वो 26 जुलाई से 28 जुलाई तक है। तो इसमें आप 26 से लेकर 28 तक किसी भी डेट पे जा सकते हैं, बट कोशिश करिए आप जल्दी से जल्दी जाइएगा, क्योंकि मान लीजिए आप 28 को जाते हैं लास्ट डेट पर और कुछ डॉक्यूमेंट इधर उधर अगर वहाँ पे आपका हो जाता है तो आपको थोड़ी भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ सकती है। तो यहाँ पे अगर आपको अलॉटमेंट हो गया, क्लियरली यहाँ लिखा है take a print out of allotment order. आप लॉगिन करेंगे, अभी आपको हम दिखा देते हैं कहाँ से आपको अलॉटमेंट ऑर्डर मिलेगा। And visit nearest NSTI। अब यहाँ पे नियरेस्ट एनएसटीआई का मतलब ये, मान लीजिए आपको एनएसटीआई चेन्नई अलॉट हुआ, बट आप रहते यूपी या दिल्ली में हैं, तो आप नोएडा, इलाहाबाद, जहां आपको जो नियरेस्ट आपके एनएसटीआई सबसे नज़दीक का हो, वहां आप जाके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। नियरेस्ट एनएसटीआई ही जाना होगा आपको, आईटीओटी में जो है आपका यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह नहीं होगा। और ये है आपका प्रोविजनल एडमिशन के लिए with all original documents for verification. ध्यान दीजिए, यहाँ एक चीज़ जो लिखा गया ना, प्रोविजनल एडमिशन, अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट हुआ और आप जाके 28 जुलाई 2023 से पहले पहले वो प्रोविजनल एडमिशन वहाँ पे नहीं लेते हैं डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा के, तो आपका जो अलॉटेड कॉलेज है वो आपका यहाँ पे कैंसिल माना जाएगा, आपको एडमिशन वहाँ पे फिर नहीं मिलेगा, भले आपको सीट अलॉट हो गई है। बाद में आप राउंड टू में पार्टिसिपेट तो कर सकते हैं, लेकिन आपकी मेरिट भले ज़्यादा हो, अगर आपसे कम मेरिट वाला जाके एडमिशन ले लेता है तो आप ये क्लेम नहीं कर सकते कि हमें ये सीट क्यों नहीं मिली, क्योंकि आपने एडमिशन पहले राउंड में अलॉट होने के बाद नहीं लिया है। काउंसलिंग फ़ीस आपको दोबारा नहीं पे करनी पड़ेगी। जिन कैंडिडेट्स ने भी एक बार काउंसलिंग फ़ीस पे कर दी है, उनका लास्ट राउंड तक उसी काउंसलिंग फ़ीस पे वो बार बार अपनी चॉइस सेलेक्ट करके काउंसलिंग अपनी करवा सकते हैं। अब कैसे आपको चेक करना है, तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये Official website का जो लिंक है हम इसको आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुराने हैं तब भी लाइक कीजिएगा, क्योंकि बिना आपके लाइक के वीडियो और आगे नहीं बढ़ पाती है। एंड कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप किस स्टेट से हैं और आपको कौन सा एनएसटीआई अलॉट हुआ है। यहाँ आपको अपनी यूज़र आईडी डालनी है। यूज़र आईडी आप जैसे यहाँ पे इंटर कर देंगे, यूज़र आईडी इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड इंटर करना है। जैसे आप यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ एंटर कर देते हैं, कैप्चा कोड डाल देंगे, आप लॉगिन पे क्लिक कर सकते हैं। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से आपका पूरा पेज जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ आप साइड में आएंगे, ठीक, तो यहाँ ये सारी चीज़ें आपको शो हो रही हैं। एंट्रेंस एग्जाम रिजल्ट आपको यहाँ दिख रहा है ना, पब्लिश हो चुका है। नेक्स्ट आप आगे जो फोटो सिग्नेचर्स हो रहा है उसके नीचे आपको तीन जो डैश वाली लाइन दिखेगी, इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ देखिए आ जाएगा एंट्रेंस का आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। Then है यहाँ पे काउंसलिंग राउंड वन, तो काउंसलिंग राउंड वन का आप जो है यहाँ पे अपना अलॉटमेंट चेक कर सकते हैं। इस पर जैसे हम यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ आप नीचे जैसे आएंगे, देखिए इनके नंबर थोड़े कम थे तो इन्हें यहाँ पे कोई भी कॉलेज अलॉट अभी फर्स्ट राउंड में नहीं हुआ है। काउंसलिंग फ़ी आप पे कर चुके हैं, इसका आप रिसीट ज़रूर रख लीजिएगा, ये आपको एडमिशन के टाइम पे भी लगेगा, साथ में आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा रहे हैं तो वहाँ पे भी आपसे ये मांगा जा सकता है, इवन मांगा ही जाता है, ठीक है। साथ में ये है अलॉटमेंट, यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ रहेगा तो आपको लिखेगा आपको ये कॉलेज यहाँ पे अलॉट हुआ है, आप उसका एक प्रिंट आउट रख लेंगे, स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं या प्रिंट करके रख सकते हैं, जो भी आपको अलॉट हुआ है कॉलेज उसकी कॉपी। अब आपको क्या क्या लेके जाने, देखिए जो आपका अलॉटमेंट है उसकी कॉपी, जो आपने फ़ी पे की उसकी कॉपी, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म का अगर प्रिंट है तो उसको भी आप लोग ले जाइएगा, ठीक। टेंथ की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट आपको ले जाना है, आईटीआई की मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपको ले जाना है, आधार कार्ड आपको ले जाना है, एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है वो भी आपको ले जाना है। वो प्रोफार्मा अगर आपके पास नहीं है तो प्रोफार्मा हम आपको टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे। Tech study ITI Telegram channel का नाम है, वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। एक CITS के मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का एक प्रोफार्मा है, उसको आप लोगों को अपने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या गवर्नमेंट हॉस्पिटल या एमबीबीएस डॉक्टर से जो है उसे आपको बनवा के ले जाना होगा। साथ में एक और मैसेज आपको यहाँ दिख रहा है, any male candidate chosen women institute by mistake are requested to change their institute. तो ये आपका काउंसलिंग से पहले आप सभी को मेल आ गया था कि आप लोग जो है इसमें से उस चीज़ को चेंज कर दीजिए, अदरवाइज़ आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपको वीमेन इंस्टीट्यूट यहाँ पे अलॉट नहीं होगा। एंड उस केस में आप कहेंगे कि आपको तो चूज़ करने का ऑप्शन मिल गया था तो उसमें डीजीटी की मिस्टेक है, तो ऐसा नहीं डीजीटी निमी की मिस्टेक नहीं है, आपको वही कॉलेज चूज़ करना है जो मेल कैंडिडेट्स के लिए बनाए गए हैं। वीमेन कैंडिडेट्स सिर्फ अपना कॉलेज उसमें चूज़ कर सकती हैं, या को एजुकेशन है तो वहाँ पे मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अपनी चॉइस फिलअप कर सकते हैं। मेडिकल सर्टिफिकेट प्रोफार्मा की बात करें तो कुछ इस तरह का आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है फॉर CITS, CTS या ADIT admission तीनों के लिए एक NSTI की तरफ से बनाया गया, जिसमें आप अपना पूरा नेम एंड ये सब फिल करके आप वहाँ पे जाएंगे और अपने गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल है वहाँ पे पहुँच के आप इस पर साइन एंड स्टाम्प जो मेडिकल ऑफिसर वहाँ पे होंगे उनका लग जाएगा। यहाँ पे आपकी एक फ़ोटो हो जाएगी, यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना होगा, ये आपको बनवा के साथ में ले जाना है बाकी सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ। तो ज़रूर आप लोग अपना एडमिशन, अगर आपका अलॉटमेंट हुआ है तो अलॉटमेंट ये मत देखिएगा कहाँ दूर हुआ है कहाँ पास हुआ है, आप लोग जाके एडमिशन ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि कई बार सेकेंड राउंड में नहीं हो पाता है फिर आपका सिलेक्शन, फिर आप परेशान रहेंगे क्योंकि सीटें बहुत जल्दी यहाँ पे भर जाती हैं, लिमिटेड सीट्स हैं एंड अभी अपीयरिंग स्टूडेंट्स को मौका भी नहीं मिल रहा है, थोड़ा सा कंपटीशन कम भले है लेकिन जो पास आउट स्टूडेंट्स हैं सभी एक साल अपना वेस्ट करने के बाद कोई भी अगला एक साल दूर के चक्कर में वेस्ट नहीं करेगा, आप लोग भी मत कीजिएगा। अगर आपको CITS करना है तो बिना किसी झिझक के एडमिशन ले लीजिएगा, एक ही साल की पढ़ाई होती है, ये मत देखिएगा घर के आसपास है या घर से थोड़ा दूर, क्योंकि आप घर से थोड़ा दूर रहें या ज़्यादा दूर रहें आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता, क्योंकि CITS की पढ़ाई करते टाइम आप डेली डेली वैसे भी घर नहीं आ पाएंगे और आपको कहीं ना कहीं आना भी नहीं चाहिए। आपको पढ़ाई बहुत अच्छे से करनी चाहिए, बहुत रेयर बहुत कुछ अर्जेंट हो तभी आपको बाहर या घर कहीं भी आना चाहिए पढ़ाई के पीरियड में। Thank you very much. कोई और आपका डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, हम वहाँ पे पूरा आपका रिप्लाई एंड जो भी समस्या होगी उसको सुलझाने की कोशिश करेंगे। एंड जैसे आपका राउंड टू के लिए आता है, कैसे आप काउंसलिंग कर पाएंगे, कैसे कैसे क्या डिटेल होगी, उस पर भी आपको एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। मॉपअप राउंड का भी आपको वीडियो मिल जाएगा, कैसे आपको कराना है मॉपअप अपनी काउंसलिंग। तो बने रहेगा चैनल पे एंड वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली अपडेट साथ अगले वीडियो में। Thank you.